नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari. दोस्तों, आज का वीडियो हमारा जो है वो नीलोखेड़ी विधानसभा क्षेत्र के चुनावी इतिहास पर जानकारी लेने का ये वीडियो है। दोस्तों, अगर आप नीलोखेड़ी नाम का जो विधानसभा हलका है उसको, उसके अगर आप चुनावी इतिहास में जाएं तो उन्नीस सौ सड़सठ में ये हलका सामने आया, लेकिन उससे भी पहले एक हलका होता था जिसका नाम बुटाना होता था। और संयुक्त पंजाब में उन्नीस सौ बावन के चुनाव में जो ये बुटाना हलका था, इससे दो विधायक चुने गए थे, डबल सीट थी, दोनों कांग्रेसी थे। सामान्य सीट से रामस्वरूप जी वैश्य समुदाय से थे और आरक्षित से फागूराम जी यहाँ से विधायक चुने गए थे। उन्नीस सौ सत्तावन में भी कांग्रेस के चमेल सिंह जी सूरज सिंह जी को हराकर विधायक बने और उन्नीस सौ बासठ में रोड जाति के कांग्रेस प्रत्याशी मुल्तान सिंह जी ने शिवराम जी को हराकर यहाँ से वो विधायक बने। इसके बाद haryana अलग प्रदेश बन गया और नीलोखेड़ी जो विधानसभा है उसमें उन्नीस सौ सड़सठ में जब पहले चुनाव हुए तो जनसंघ के शिवराम वर्मा जी विजयी हुए। उन्होंने निर्दलीय चंदाराम जी को हराया था। उन्नीस सौ अड़सठ में फिर मिड टर्म इलेक्शन होते हैं, सरकार वो टूट जाती है और निर्दलीय चंदा सिंह जी चुनाव जीतते हैं। उन्होंने कांग्रेस के रामस्वरूप गिरी को हराया था। पूर्व विधायक शिवराम वर्मा जी तीसरे नंबर पर चले गए थे। उन्नीस सौ बहत्तर में ये सीट दोबारा से जनसंघ जीतता है और उनके जो प्रत्याशी हैं शिवराम जी, उन्होंने कांग्रेस के चौधरी चंदा सिंह जी को पराजित किया। उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी ने जनसंघ कोटे से फिर से शिवराम वर्मा जी को चुनाव में खड़ा किया और उन्होंने आजाद उम्मीदवार दलजीत सिंह जी को हरा दिया। कांग्रेस प्रत्याशी जी चौथे नंबर पर चले गए। उन्नीस सौ बयासी में आजाद उम्मीदवार चौधरी चंदा सिंह जी ने कांग्रेस के शिवराम वर्मा जी को हराया और अगले तीन चुनाव में जयसिंह राणा जी ने फिर इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया। उन्नीस सौ सतासी में जयसिंह राणा जी निर्दलीय चुनाव लड़े और लोकदल के देवी सिंह जी को हरा दिया, वो भी उस लहर में। उन्नीस सौ इक्यानवे में निर्दलीय प्रत्याशी होते हुए उन्होंने जनता पार्टी के ईश्वर सिंह को पराजित किया और उन्नीस सौ छियानवे में जयसिंह राणा जी ने कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़ा और समता पार्टी के बख्शीश सिंह जी को हराया। साल दो हज़ार में इनेलो के धर्मपाल सिंह जी ने कांग्रेस के जयसिंह राणा जी को हरा दिया और दो हज़ार पाँच में कांग्रेस के जयसिंह राणा जी ने चौथी जीत दर्ज करते हुए भाजपा के बख्शीश सिंह जी को हरा दिया। एकलव्य सेना के वीरेंद्र मराठा जी तीसरे नंबर पर रहे। नीलोखेड़ी से जीत की हैट्रिक लगाने वाले इकलौते राजनेता हैं जयसिंह राणा जी। उन्होंने कुल चार चुनाव जीते और वो दो बार मंत्री भी रहे। जयसिंह राणा जी नीलोखेड़ी के अब तक के सफल राजनेता आप उनको कह सकते हैं, इसलिए थोड़ी सी जानकारी उनके बारे में भी आपको आज देता हूं। पांच साल पहले जयसिंह राणा जी का कैंसर के चलते करीबन वो सत्तर साल के थे, उनका निधन हो गया था और वो करनाल में एक गांव है नड़ाना, उसके रहने वाले थे। haryana हाउसिंग बोर्ड के मंत्री वो रहे, नीलोखेड़ी से चार बार विधायक वो रहे और दो बार निर्दलीय और दो बार कांग्रेस की सीट पे वो चुनाव जीते थे। जयसिंह राणा जी ने अपने जो राजनीतिक सफर है उसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू की और वो नड़ाना का पंच उनको बनाया। इसके बाद उनका जो मिलनसार व्यवहार था उसके चलते पूरे गांव ने सर्वसम्मति से उनको गांव का सरपंच बनाया। उन्नीस सौ बहत्तर में वो दोबारा से गांव के सरपंच चुने गए और उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक जयसिंह राणा जी नीलोखेड़ी के पंचायत समिति के चेयरमैन भी रहे। उन्नीस सौ सतासी में लोगों के स्नेह से आजाद प्रत्याशी के रूप में नीलोखेड़ी विधानसभा से चुनाव लड़ा और जीत हासिल करके विधायक बन गए। उन्नीस सौ नब्बे में मास्टर हुकम सिंह जी की सरकार गिर गई और दूसरी सरकार में वो शामिल नहीं हुए। दोबारा से उन्नीस सौ इक्यानवे में आजाद प्रत्याशी के रूप में नीलोखेड़ी विधानसभा से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। उन्नीस सौ छियानवे में कांग्रेस की टिकट उन्होंने ली और नीलोखेड़ी सीट से तीसरी बार वो विधायक चुने गए। साल दो हज़ार के चुनाव में वो हार गए। चौथी बार दो हज़ार पाँच में कांग्रेस की टिकट पर ही नीलोखेड़ी से वो विधायक बने। इसके बाद साल दो हज़ार नौ में इनके इकलौते बेटे देवेंद्र राणा की एक सड़क दुर्घटना में मौत हो गई और इस मौत ने जयसिंह राणा जी को अंदर से तोड़ के रख दिया। दो हज़ार चौदह में घरौंडा विधानसभा से उन्होंने अपना लास्ट चुनाव लड़ा हजका की टिकट पे और हार का सामना करना पड़ा। इस तरह जयसिंह राणा जी का जीवन उतार चढ़ाव भरा था, लेकिन एक नीलोखेड़ी के सफल राजनेता के रूप में आप उनको हमेशा जानते रहेंगे। अब वापस लौटते हैं नीलोखेड़ी के चुनावी इतिहास पर। साल दो हज़ार नौ के चुनाव में नीलोखेड़ी आरक्षित विधानसभा क्षेत्र हो गया और इनेलो के मामूराम कांग्रेस की मीना रानी को परास्त करके विधानसभा के सदस्य बन गए। साल दो हज़ार चौदह में भाजपा के भगवान दास कबीरपंथी ने इनेलो के मामूराम जी को हरा दिया और कांग्रेस के ज्ञान सहोता जी तीसरे नंबर पर रहे। साल दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में निर्दलीय धर्मपाल गोंदर की लॉटरी लग गई और भाजपा के भगवान दास कबीरपंथी को उन्होंने हरा दिया। कांग्रेस के बंताराम तीसरे नंबर पे आ गए और जजपा के भीम सिंह चौथे नंबर पे रहे। ये दोस्तों पूरा नीलोखेड़ी विधानसभा क्षेत्र का चुनावी इतिहास था, लेकिन चुनाव कभी रुकते नहीं हैं। दो हज़ार चौबीस में भी एक चुनाव होगा और नीलोखेड़ी हलके से कौन विधायक बनेगा इस बारे में आप अपने अनुमान, अपना राजनीतिक विश्लेषण मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि जो लोग राजनीति की समझ रखते हैं उनको पता है कि दूसरे लोगों की प्रतिक्रियाएं कितनी महत्वपूर्ण हैं। नीलोखेड़ी हलके का जो भी चुनाव परिणाम संभावित हो, आप अगर उसको भांप रहे हैं, अगर आप में वो हुनर है उसको भांपने का, तो मुझे जरूर कमेंट करके बताएं। इससे अनुमान लगता है कि प्रदेश में क्या हवाएं बह रही हैं और नीलोखेड़ी में क्या होगा। कल फिर मिलेंगे दोस्तों तीन बजे एक और हलके की कहानी के साथ। आप जो नए साथी हमारे साथ जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो पुराने साथी हैं वो हमेशा प्यार बनाए रखें। फिर मुलाकात होगी राजनीति की बातों में। शुक्रिया आपका, नमस्कार।